नमस्कार YouTube channel ANUNIVERSE 22 में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे CUPOLA FURNACE के बारे में। CUPOLA FURNACE एक मेल्टिंग डिवाइस है जिसे फाउंड्रीज में प्रयोग करते हैं और मॉडर्न समय में प्रयोग होने वाली जो CUPOLA FURNACE है उसे फ्रेंच साइंटिस्ट रेने एंटोइनी ने 1720 के अराउंड इसे बनाया था। CUPOLA की जो शेप होती है एक बड़े साइज़ के स्मोक स्टैक की तरह होती है। CUPOLA FURNACE का प्रयोग grey cast iron, nodular cast iron, malleable cast iron, copper alloy जैसे ब्रॉन्ज को मेल्ट करने के लिए किया जाता है। और CUPOLA को आवश्यकता के अनुसार किसी भी प्रैक्टिकल साइज़ का बनाया जा सकता है और CUPOLA FURNACE के साइज़ को डायामीटर में दर्शाते हैं। छोटे साइज़ की CUPOLA FURNACE सिर्फ डेमोन्स्ट्रेशन व एक्सपेरिमेंटल पर्पज़ के लिए बनाई जाती हैं। तो अब बात करते हैं CUPOLA FURNACE में क्या-क्या कंपोनेंट्स होते हैं, इसकी कंस्ट्रक्शन किस प्रकार से होती है। उसमें cell, foundation, tyre, wind box, air blower, slag hole, metal tapping hole, charging door और चिमनी और स्टैक। तो सबसे पहले बात करते हैं सेल की। सेल एक सिलेंड्रिकल वर्टिकल होता है और सेल का जो डायामीटर होता है वह तकरीबन पॉइंट पाँच से चार मीटर के अराउंड होता है और सेल को छः से बारह M M thick steel sheet से बनाया जाता है वेल्डिंग और रिवटिंग की मदद से। सेल के अंदर रिफ्रैक्टिंग, रिफ्रैक्टरी मटेरियल्स की लाइनिंग की जाती है जैसे ब्रिक्स और क्ले, इसमें सिलिका और एल्यूमिना से ये बने होते हैं। और सेल की जो ऊंचाई या हाइट होती है वह इसके डायामीटर की चार से छः गुना होती है। उसके बाद है ब्रिक फाउंडेशन। CUPOLA FURNACE की वर्टिकल जो सिलेंड्रिकल सेल है इसकी फाउंडेशन ब्रिक्स पे की जाती है और उसके बाद इस पर कास्ट आयरन से बने कॉलम्स या लेग्स की मदद से इस सेल को सपोर्ट प्रोवाइड किया जाता है। और इस सेल के बॉटम में एक अलग से ड्रॉप बॉटम होता है, ड्रॉप बॉटम डोर जिसे कहते हैं, और यह कास्ट आयरन का बना होता है। इसे हम ओपन कर सकते हैं, क्लोज कर सकते हैं। जिस समय CUPOLA FURNACE की ये जो सेल है पूरी तरह से चार से फिल होती है तब इसको बंद कर दिया जाता है और एक आयरन प्रोप से इसको सपोर्ट भी प्रोवाइड की जाती है। उसके बाद जब मेल्टिंग कंप्लीट हो जाती है, मेल्टिंग कंप्लीट होने के बाद कोक व कुछ बचे हुए स्लैग्स को, जिसे हम डेब्रिस कहते हैं, उसको डिस्चार्ज करने के लिए ड्रॉप बॉटम की मदद ली जाती है।
जब ड्रॉप बॉटम जो डूर है इसको क्लोज कर देते हैं डेब्रिस को डिस्चार्ज करने के बाद, और फिर से इसके ऊपर एक सैंड बॉटम या कह सकते हैं कि सैंड बेड को तैयार किया जाता है। यह सैंड बेड मोल्टन मेटल व कोक के लिए एक रिफ्रैक्टरी बॉटम का भी काम करता है। ये जो सैंड बॉटम या जो सैंड बेड है, इससे थोड़ा सा ऊपर एक मेटल टैपिंग होल होता है जो शुरू में क्ले की मदद से बंद होता है, जब तक मोल्टन मेटल टैपिंग के लिए तैयार ना हो जाए। मेटल के मेल्ट होने के बाद जो टैप होल है वह ओपन हो जाता है और यहाँ से मोल्टन मेटल को मोल्ड में पोर करने के लिए लेडल की मदद से ले जाया जाता है। और उसके बाद जो नेक्स्ट पार्ट है वो है slag hole. Metal tapping hole से थोड़ा सा ऊपर या कह सकते हैं कि टायर से तकरीबन 250 एम एम नीचे यह स्लैग होल बना होता है। स्लैग होल की मदद से मेल्टिंग प्रोसेस के दौरान स्लैग को बाहर निकाला जाता है। स्लैग लाइट होता है, इसलिए मोल्टन मेटल के ऊपर फ्लोट करता है, जिसे स्लैग होल की मदद से रिमूव कर देते हैं। स्लैग होल के ऊपर एक विंड बॉक्स लगा होता है और विंड बॉक्स के साथ में एयर ब्लास्ट इनलेट या एयर ब्लास्ट पाइप कनेक्ट होती है और एक हाई प्रेशर फैन या फिर एयर ब्लोअर की मदद से इस एयर ब्लास्ट पाइप के माध्यम से विंड बॉक्स में एयर को सप्लाई किया जाता है। और ब्लास्ट पाइप में एक वाल्व भी लगा होता है एयर फ्लो को कंट्रोल करने के लिए। ब्लास्ट प्रेशर जो तकरीबन 250 केजी पर मीटर स्क्वायर से 1050 केजी पर मीटर स्क्वायर तक हो सकता है। उसके बाद है टायर्स। टायर्स बेसिकली नोजल या ओपनिंग्स होती हैं जो विंड बॉक्स जिसको सराउंड करके रखता है और विंड बॉक्स से एयर को इन टायर्स के माध्यम से FURNACE में भेजा जाता है, क्योंकि एयर से ऑक्सीजन मिलती है जो फ्यूल के कम्बशन के लिए सहायक होती है। और कह सकते हैं कि जो एयर सप्लाई की जाती है वो इसलिए ताकि फ्यूल का प्रॉपर कम्बशन हो सके। अगर टायर्स की लोकेशन की बात करें तो यह वर्किंग बॉटम से 0.6 से 1.2 मीटर हाइट तक लगाया जाता है। उसके बाद अगर हम बात करें कि इसमें जो चार्जिंग डूर है, चार्जिंग प्लेटफॉर्म है, चार्जिंग जो डूर होता है वह टायर से तकरीबन 3 से 5 मीटर की हाइट पर होता है और यह सेल के टॉप साइड की तरफ होता है। और इस चार्जिंग डूर के माध्यम से कोक, फ्लक्स और मेटल की जो फीडिंग है वह FURNACE में की जाती है। अगर हम बात करें कि जो कोक होता है वह एक फ्यूल की तरह काम करते हैं और जो फ्यूल हम CUPOLA FURNACE में यूज़ करते हैं वो अच्छी क्वालिटी का लो सल्फर सल्फ़र कोक हो सकता है, एंथ्रेसाइट कोक कोल हो सकता है या कार्बन की ब्रिकेट हो सकती हैं। उसके बाद अगर फ्लक्स की बात करें, फ्लक्स बेसिक होता है जैसे limestone, sodium carbonate, calcium carbide, dolomite इत्यादि। फ्लक्स का काम होता है कि स्लैग के जो स्लैग बनता है उसके मेल्टिंग पॉइंट को कम कर उसकी फ्लूडिटी को यह बढ़ा देता है। स्लैग बेसिकली एसिडिक होता है और उसमें 40 से 50 परसेंट सिलिका होती है। और जब कोक, फ्लक्स और मेटल को FURNACE में भेजा जाता है तो उसके बाद ये जो हमें मेटल चार्ज मिला है यहाँ पर, metal charge basically pig iron, cast iron scrap और स्टील स्क्रैप का मिक्सचर होता है। चार्जिंग डूर के बाद ये जो हरे रंग का हमें स्ट्रक्चर नज़र आ रही है, इसको हम कहते हैं चार्जिंग प्लेटफॉर्म। यह माइल्ड स्टील की रोड और प्लेट का बना होता है और चार्जिंग डोर से जीरो दशमलव तीन मीटर नीचे होता है। उसके बाद है चिमनी और स्टैक। चिमनी और जो स्टैक है यह CUPOLA के टॉप की साइड की तरफ होती हैं और कई बार क्या होता है कि जो CUPOLA है वह ऊपर से टॉप साइड से ओपन भी होता है और कई बार इसके टॉप पर मेटल सील्ड लगी होती है जिसे हम स्पार्क अरेस्टर भी कहते हैं। और यह चार्जिंग जो डूर है उससे तकरीबन चार से पाँच मीटर की ऊंचाई तक होता है। और जो स्पार्क अरेस्टर हम प्रयोग करते हैं उसका काम होता है एटमॉस्फेयर में जो वेस्ट गैसेज हैं उनको डिस्चार्ज करना और स्पार्क व डस्ट को वापस FURNACE में डिफ्लेक्ट करना। और कभी-कभी CUPOLA पर कलेक्टर, फिल्टर और प्रेसिपिटेटर की अरेंजमेंट भी की जाती है ताकि वातावरण में होने वाले प्रदूषण को कम किया जा सके। अगर CUPOLA FURNACE की हम कैपेसिटी की बात करें तो यह एक टन से पंद्रह टन या इससे ज़्यादा तक मेल्टेड आयरन के लिए उपयोगी रहती है। और दोस्तों आज हमने इस वीडियो में डिस्कस किया कि जो CUPOLA FURNACE है उसकी कंस्ट्रक्शन किस प्रकार से होती है, इसमें क्या-क्या कंपोनेंट्स लगे होते हैं। हमारी नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि CUPOLA FURNACE में कौन-कौन से जोन होते हैं और जो CUPOLA FURNACE में ऑपरेशन है वो किस प्रकार से होता है। तो आज हमने इस वीडियो में बात की CUPOLA FURNACE के अलग-अलग कंपोनेंट्स के बारे में और उनके फंक्शन के बारे में। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, स्टूडेंट्स के साथ, और ANUNIVERSE 22 को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जल्दी हाजिर होते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।